हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में। हम चैनल उपचार नुस्खे में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल उपचार नुस्खे को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। मात्र 15 मिनट में पाए सुंदर, बेदाग और निखरी त्वचा। आजकल खुद को खूबसूरत दिखाना कौन पसंद नहीं करता। चेहरे को सुंदर बनाने के लिए कई लोग बाजार वाले ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, जो काफ़ी महंगे तो होते ही हैं, साथ ही इन प्रोडक्ट्स में केमिकल होने की वजह से इनके कई साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। हालांकि इन प्रोडक्ट्स को लगाने पर आप अपने चेहरे पर फ़र्क महसूस करने लगे, लेकिन इन प्रोडक्ट्स के ज़्यादा इस्तेमाल से आपकी कुदरती खूबसूरती बेकार हो सकती है। इसलिए महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट्स के बजाय आयुर्वेदिक और घरेलू नुस्खों का प्रयोग करें, जिनके प्रयोग से आप बिना किसी साइड इफेक्ट और कम खर्च से ही बेहतर रिजल्ट पा सकते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही बेहतरीन घरेलू उपाय बताएंगे जिनके प्रयोग से आप बहुत जल्द खूबसूरत त्वचा पा सकते हैं। हल्दी का प्रयोग। त्वचा की रंगत को निखारने और बेदाग त्वचा पाने के लिए हल्दी काफ़ी फायदेमंद होती है। हल्दी पाउडर में एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं, जो त्वचा संबंधी आम समस्याओं जैसे रैशेस को दूर करने में सहायता प्रदान करता है। साथ ही हल्दी में मौजूद कुरकुमिन नामक तत्व त्वचा को आंतरिक रूप से चमक देते हैं। हल्दी में ताजी मलाई, दूध और बेसन मिलाकर गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे और गर्दन पर हल्के हाथों से लगाएं और पेस्ट सूख जाने के बाद चेहरे और गर्दन को ठंडे पानी से धो लें। केले और खीरे के पैक का प्रयोग। केला और खीरा दोनों ही हमारी त्वचा के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। इनके मिश्रण से हमारी स्किन को बेहतरीन फायदे मिलते हैं। पका हुआ केला खाने में भले ही आपको अच्छा ना लगता हो, लेकिन आप इससे मॉइस्चराइजिंग फेस पैक बना सकते हैं। केला हमारी स्किन को नमी प्रदान करता है। खीरे के प्रयोग से त्वचा स्वस्थ और तंदुरुस्त रहती है। आधा खीरा और एक केला मैश कर लें। इसमें 1 चम्मच शहद और एक नींबू का रस मिलाएं। अब इसमें 2 बूंद ऑलिव ऑयल की मिलाएं और पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को चेहरे पर अच्छी तरह लगाएं और सूखने के बाद ठंडे साफ पानी से धो लें। नींबू के रस का प्रयोग। नींबू के रस में सिट्रिक एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो त्वचा को एक्सफोलिएट करने के साथ ही त्वचा से एक्स्ट्रा ऑयल भी हटाता है और मुहासे पैदा करने वाले बैक्टीरिया को भी खत्म करने का काम करता है। नींबू के रस को कॉटन की मदद से अपने फेस पर लगाएं, लेकिन ध्यान रखें कि नींबू के रस को अपनी स्किन पर 10 से 15 मिनट से ज़्यादा देर ना रहने दें, क्योंकि नींबू में एसिड अधिक मात्रा में होता है। 10 से 15 मिनट बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। ऐसा करने से चेहरे का रंग निखरने लगता है और हमारी त्वचा गोरी होने लगती है। चंदन और गुलाब जल का प्रयोग। गोरी और बेदाग त्वचा पाने के लिए आप चंदन और गुलाब जल का प्रयोग भी कर सकते हैं। चंदन और गुलाब जल का मिश्रण दाग धब्बों से छुटकारा पाने और स्किन को रेडिएंट बनाने में काफ़ी फायदेमंद है। सबसे पहले चंदन पाउडर और गुलाब जल समान मात्रा में लेकर पेस्ट तैयार कर लें।
इस पेस्ट को चेहरे और गर्दन में अच्छी तरह से लगाएं। पेस्ट सूख जाने के बाद अपने चेहरे को साफ पानी से धो लें। ऐसा नियमित रूप से करने पर आप बहुत जल्द ही ग्लोइंग त्वचा पा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल उपचार नुस्खे को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।